जय हिंद साथियों, तो इंडियन कोस्ट गार्ड नाविक जीडी, डीबी एंड यांत्रिक के वैकेंसी के एडमिट कार्ड फाइनल आ चुके हैं। जो वैकेंसी अभी आई थी सितंबर में, जिसके ऑनलाइन एप्लीकेशन हुए थे, तो फाइनल इसके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। अभी आप अपना exam date and exam city check कर सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम किस डेट को है और आपका एग्ज़ाम कहाँ पर होगा, किस सिटी में होगा, तो वो अभी आप चेक कर सकते हैं। तो किस तरीके से आपको चेक करना है और एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का क्या प्रोसेस है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो आप लोग वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, आप इजीली अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, उससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा। सभी इंपॉर्टेंट जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल पर आ जाना होगा। यहाँ पर आपको आईसीजी लिख के सर्च करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आईसीजी इंडियन कोस्ट गार्ड लिख के आप सर्च करेंगे तो आपके सामने ऐसा ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन मिल जाता है इसके ऑफिशियल वेबसाइट का। यहाँ पर आप देख सकते हैं Indian coast guard dot C DAC dot in, तो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आप इसके होम पेज पर पहुँच जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं ये वेबसाइट का होम पेज है। अब आपको यहाँ पर जो है नाविक वाले सेक्शन में जाना होगा, तो आपको इस सेक्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं इस ऑफिसर वाले ऑप्शन पर नहीं जाना होगा, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा इनरोल पर्सन। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो ऐसा ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पर आने के बाद आपको देख सकते हैं होम पेज पर ही नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा कि exam date and exam city available हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं exam date and name of city for ICG zero one slash दो हज़ार तेईस is available. अब आपको यहाँ से लॉगिन करके चेक करना है। लॉगिन करने के लिए आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है एनरोल पर्सन ICG वन दो हज़ार तेईस, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लॉगिन वाले सेक्शन में पहुंच जाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आने के बाद आपको अपना email ID and password fill करके लॉगिन करना होगा। देखिए इसका डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट से आ सकते हैं तो वहां से भी आ सकते हैं, या फिर इसका डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और टेलीग्राम पर भी दे दूंगा। तो आप लोगों ने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि टेलीग्राम पर जो भी लेटेस्ट अपडेट होता है वो आपको मिल जाता है। अब यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी फिल करना होगा और यहाँ से आपको अपना पासवर्ड फिल करना होगा। अब देखिए ईमेल आईडी आपको वही फिल करना है जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में लगाया था, और पासवर्ड भी आपको वही फिल करना है जो आपने फॉर्म फिलअप के टाइम बनाया था। यहाँ पर आपको ईमेल का पासवर्ड नहीं एंटर करना है, पासवर्ड आपने जो फॉर्म अप्लाई के टाइम बनाया था वही पासवर्ड यहाँ पर एंटर करना है। अब यहाँ पर पासवर्ड फिल करेंगे, ईमेल आईडी फिल करेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, उसके बाद यहाँ से सबमिट कर देंगे अर्थात लॉगिन कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है फॉरगॉट पासवर्ड का, तो इस फॉरगॉट पासवर्ड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब इस फॉरगॉट पासवर्ड वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी एंटर करना है। तो जो भी ईमेल आईडी आपने लगाया था वही ईमेल आईडी यहाँ पर एंटर करेंगे।
उसके बाद यहाँ पर आपको चूज करना है कि आप ओटीपी कहाँ पर मंगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप ईमेल चूज कर सकते हैं या फिर एसएमएस भी चूज कर सकते हैं। तो आप कोई एक चूज कर लीजिएगा, यहाँ पर ईमेल आईडी एंटर कीजिएगा। उसके बाद here generate OTP करेंगे तो आपके ईमेल आईडी पर ओटीपी जाएगा। तो उस ओटीपी को आप यहाँ पर एंटर करेंगे। उस ओटीपी को एंटर करने के बाद आपको इस कैप्चा को फिल करके यहाँ से सबमिट करना है। अब जैसे आप यहाँ से सबमिट कर देंगे तो आपके ईमेल आईडी पर आपका पासवर्ड भेज दिया जाएगा कि आपका पासवर्ड क्या है। तो उस पासवर्ड को डालकर आप लॉगिन करके अपना एडमिट कार्ड देख सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपको पासवर्ड पता है तो आपको यहाँ पर आना है, लॉगिन वाले सेक्शन में ही आना है, आपको फॉरवर्ड पासवर्ड नहीं करना है। यहाँ पर ईमेल आईडी पासवर्ड फिल करके लॉगिन करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ से लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने email ID and password fill कर लिया है। अब इस लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका डैशबोर्ड ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं डायरेक्ट आपका exam date and exam city आ जाएगा। यहाँ से मैं डेस्कटॉप साइट कर लेता हूँ, आपके लिए बेहतर रहेगा, आप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर आने के बाद देख सकते हैं डायरेक्ट यही ओपन हो जाएगा कि आपका एग्ज़ाम कहाँ पर है, किस डेट को है, किस सिटी को है। तो यहाँ पर आप अपना अभी एग्ज़ाम डेट चेक कर सकते हैं, एग्ज़ाम सिटी चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आपका फाइनल ई एडमिट कार्ड जो आपको एग्ज़ाम सेंटर में लेके जाने होंगे वो आपके एग्ज़ाम से चार दिन पहले डाउनलोड होंगे। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं इनका एग्ज़ाम 23 नवंबर को है तो उनका एडमिट कार्ड जो अवेलेबल हो जाएगा वो 19 नवंबर को अवेलेबल हो जाएगा। तो इसी तरीके से आपका एग्ज़ाम डेट जो भी होगा यहाँ पर आप देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट भी बता दिया जाएगा कि आपका एडमिट कार्ड किस डेट को डाउनलोड होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, जब आपका एडमिट कार्ड यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगा तो यहीं पर आपको लिंक मिल जाएगा एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का। तो इसी प्रोसेस से आप अपने डैशबोर्ड में आकर अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं। अभी आप यहाँ पर exam date, exam city check कर सकते हैं और यहाँ पर जो भी डेट आपको दिया होगा उस डेट को आप लॉगिन करके यहाँ पर आएंगे। जिस तरीके से प्रोसेस हमने बताया तो उसी तरीके से लॉगिन करके यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का। तो इस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर आपका ये शो नहीं होता है लॉगिन करने के बाद तो यहाँ पर कॉर्नर में आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं फिल एप्लीकेशन फॉर्म का रहेगा, उसके बाद यहाँ पर स्टेज फर्स्ट का रहेगा, तो इस पर आप क्लिक कर देंगे। हालांकि वैसे तो ये ओपन होके ही आएगा, किंतु अगर बाई चांस नहीं होता है, किसी मिस्टेक से बैक हो जाता है, तो यहाँ पर आप आने हैं, यहाँ पर आपको क्लिक करने हैं एक बार, तो ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर स्टेज फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो ये शो हो जाएगा। तो इस तरीके से अभी आप चेक कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस हमने आपको बता दिया। बाकी आपका एग्जाम डेट कब है आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। कोई डाउट आया अगर आप चेक नहीं कर पाते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर ज्वाइन होकर आप हमें मैसेज कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प जरूर करूँगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप लोग अपनी तैयारी पर फोकस कीजिए, एग्जाम में ज़्यादा टाइम नहीं है। बाकी कोई डाउट आए तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।